खेल अच्यक्स्ति कि अ अच्यक्सショeye हो अच्छा कि अ अल्हा skipped श्राइम वालेकों स्टूड़न्स हेलो हेला के आपुसे हैं सबॉने कैसे है कि अ बार फीर शाफप्ठर है वरंदा घाठ है ना घाटाद घाट वरंदा घाट आपको ये समझ में आया होगा आधा चैप्टर और मैंने जो टास्ट दिया था वो टास्ट भी शायद आपने पूरा किया होगा तो आज मतलम मैं उसों चेक करूँगा मैं तो स्टुडेंट्स जो चैप्टर है हमारा रिमेन ही उसको आगे बढ़ाते हम लोग और आज जैसे कि हम लोग ये चैप्टर में वरंदा घाट रिनी सीजन ये सब पढ़ रहे थे आज बहुत अच्छी बारिश हो रही है बहुत अच्छा नीचर लग रहा है आज और इतने अच्छी बारिश में अभी अगर आप मुम्रा का पाढ़ देखना है ना बहुत खुबसूरत दिख रहा होगा अब मैं मेरे विंडो के सामने तो माशलाब बहुत अच्छा नीचर है तो काफी अच्छा लग रहा है मौनिंग टाइम आप लोग सुबा उठते हो के नहीं पता नहीं लेकिन अगर आप मौनिंग में अर्ली मौनिंग उठोगे तो आप नीचर देखा करो हमेशा बाहर बह उसमें एक चीज बताया था कि अगर किसी को भीगना पसंद है थोड़ा सा चलना फिरना पसंद है और उनको डेरिंग करना पसंद है तो उनके लिए ऐसे जिगरबाज लोगों के लिए कावडया किला है यहाँ पर यहाँ तक हम लोने पढ़े थे चलिए उसके आगे बढ़ जे उसका न्यू पैरेग्राफ टेक्सबुक सामने यह तो मिनिंग्स लिखो नहीं यह तो नुटबुक में लिखो कावडया किला तसा बराच मोठा है कावडया किला वैसा बहुत बढ़ा है तो फोडूनच उसे तोड कर वरंदा घाटाचा शेवडचा टपा तायार के ला है वरंदा घाटाचा शेवडचा टपा शेवडचा टपा मतलब क्या होता है लास्ट जो उसका जो स्टेप मतलब हम कह सकते है उसका जो लास्ट जहाँ पे बिल्ड किया गया जो लास्ट एरिया है लास्ट पार्ट जो है तो यह जो लास्ट पार्ट है वो इस कावडया किल गया उसे थोड़ा सा तोड़ कर, श्री वागजाई मंदिराचा बरोबर और वागजाई मंदिर के साथ में, जैसा वागजाई मंदिर के बारे में मैंने आपको बताया था इससे पहले, यहना एक गौडेस का टेंपल है, वर्चया भागात अपर साइट, उपर की तरफ, डोंगर माथ्या जवल, डोंगर माथा, डोंगर माथा का मतलब होता है शिखर, शिखर का मतलब होता है हिल टॉप, यहने टॉप पर, यहना, नवू टाक्यान सा समुहा है, नवू टाक्यान सा समुहा, नवू टाकी, यहने नाइन टैंक्स, उके, तो उपर, टॉप पर, नौव टैंक्स का ग्रूप है, कोने एकेकारी किसी जमाने में तो कावड़या किल्लाच सा एक भाग होता, वो इसी फोर्ट का एक पार्ट था, मतलब वो जो टैंक्स है, वो इसी का उस फोर्ट का पार्ट था, भजी, वड़े, चाहाचा, टपरेंचा बाजू ने, और इन टपरिये के बाजू से, आउगिया 10-15 मिनिटा, अराउंड 10-15 मिनिट्स में इथर जाउन पोहुचता है था, मतलब आप टपरिये के बाजू से अ पाने अला जीवन का मंता था, और क्यों हम वाटर को लाइफ कहते हैं, ते इथाले अवर करता है, वहाँ पोहुचने पर हमें उस चीज का फील होता है, तो वाटर is most important part of our life, हमारे जिंदेगी का जो सबसे important part है वो पानी है, तो क्यों है, उसका ऐसा समय यहाँ पर आकर मिलत है, क्यों ऐसा का गया, क्योंकि इतने उपर वो टैंक बने वे हैं, पानी के, जिसमें वाटर वो लोग जमा करके रखते थे, इतना उपर आने के बाद ऐसास होता है कि सही में जिंदेगी में पानी कितनी important है, काड़या शार पाशनात, काड़या शार, इने एकदम black color के, पा खोद ले ली पाणया चिती टाकी और उस पत्थर को खोद कर बनाए वी, वो पाणी की जो टाकी है, कितने लोगों की प्यास भुझाते हो गे, ताहान मतलब thirst, प्यास, भागवत असल मतलब प्यास बुझाने का काम करता होगा कौन जाने, कई सालों से कई लोगों की प्यास इस ठाके ने बुझाई होगी, ओल्या वाटे ने परत जाता ना, ओल्या वाटे ने, ओल्या मतलब वेट, गीले, गीले रास्ते से रिटन जाते वक्त, अंगा वर्चे कपडे, और पहने वे जो कपड़े हैं हमकास रंगतात ओवियसली रंगतात मतलब कलरफुल हो जाते हैं मतलब क्या उधर की जो मिट्टी है वो मिट्टी का रंग उन कपड़ों में लग जाता है आने जाने में परत एकदा आपन डामरी रस्त्यावर है तो फिर एक बार हम नॉर्मल रोड डामर से बने वे रोड प्या आते हैं उजव्या हाताच या वल्ना वर राइट हैंड राइट हैंड के टन पर वल्ना वर मतलब टन कावड़या किल्ला कड़े जाने आ रहा पाई वाटे वर और कावड़य किल्ले की तरफ जाने वाले पाई वाटे वर पाई वाटा मतलब वाकिंग पात पैदल चलने के रास्ते पर नजर स्थिरावते नजर स्टेबल हो जाती है रुख जाती स्थिरावते मतलब रुख जाना। बांधिव पायर्या पार करुन और इन ब्यूटीफुल स्टेर्स को पार करके, प्रॉस करके अरुन्द पायवाटे ने और एक अरुन्द, अरुन्द मतलब नेरो, है ना नेरो, बांधि मतलब constructed बहुत beautifully जो पहले जमाने में बने वे constructed बिल्ड किये वे अरुंद याने एक narrow पाई वाटे ने वोई पैदल चलने के रास्ते से कार्वी चा जाड़ी तुन कार्वी के plant में से तो कार्वी टाइप आफ प्लांट एक wild plant है कार्वी तो कार्वी चा जाड़ी तुन रुदयाची धड़पड तो जो रुदयाची धड़पड वाडवनारा track सुरूँ तो रुदयाची धड़द़वारवनारा सौरी धड़द़द़वारवनारा मतलब डराने वाला याने दिल को दहलाने वाला जैसे हम कहते हैं कुछ ऐसे जगे होती है जो बहुत ही हाड होती है चलने तो वो track सुरूँ होता है दिल धड़पने लगता है वरंदा घाट आचा उत्तरेला पसर ले लिया और वरंदा घ पहाड के नौर्थ में उत्तरेला मतलब नौर्थ में पसर ले लिया फैले हुए है डोंगराच्या सोंडे वरंदा आता ना उस पहाड की सोंडे वरंदा एक्चुली ना जो होता है वो किसको कहते है जो elephant होता है उसकी जो trunk होती उसको सोंड कहते है ओके तो यहाँ पैसा बत सून की तरा बने वे, उस रास्ते में चलते वक, डावी कड़े on left side, डावी मतलब left, खाली वरंदा घाटाचा, और नीचे देखेंगे हम, वरंदा घाटाचा कोकनात उतरत जानारा, कोकन की तरफ जाने वाला, वलन वलनाचा रस्ता दिस्तो, वलन वलनाचा रस्ता, वलन वलनाचा मतलब जिसमें बहुत सारे टन हो, तो राइटर आप क्या वो रध्यान देना राइटर के रहा है कि जब हम वरंदा घाट के नौर्थ की तरफ फैलेवे पाहाड पे हम जाते हैं और अगर हम लेफ्ट में देखे तो एक रास्ता नीचे उतरता है जो बहुत सारे टन वाला है और वो रास्ता जाता है कोकन की तरफ इत्थून पाई सटक ला अगर समझो अगर यहां से अगर आपका पेर अगर फिसल गया कि थेट समर्थांचा शिवथर घड़ित तो यहां से अगर आपका पेर फिसला तो सीधे समर्थांचा शिवथर घड़ित शिवथर घड़ शिवथर घड़ शिवथर घड़ इस अगर अज़ सुन्दर मट एक्चुली इट से केव एक केव है वहाँ पर जो सुन्दर मट के नाम से भी जाना जाता है जो तीस किलोमेटर है महाड से जहाँ पर कहा जाता है कि समर्थ जो रामदा से समर्थ समर्थ जो रामदा से उन्होंने दास बोध इस नाम की एक गरंत लिखा तो द्यान में रखना स्टूडेंट शिवथर घड़ इट से केव इस अज़ो नोन आज सुन्दर मट वेर समर्थ रामदा स्वामी रोट दे लिटरली कॉंपोजिशन दास बोध तो उन्होंने एक समर्थ रामदा से दास बोध यहाँ पर लिखा इसा कहा जाता है जो एक केव है तो राइटर कह रहा है कि यहाँ से अगर पेर छूड़ गया तो सीधे आप उस केव के तरब जाओगे इसलिए ओ कहाना है रास्ता थोड़ा सा डिफिकल्ट है दिल धड़कने लगता है तेमभाजर कोकना जाइट सनसेल और अगर आपको कोकन नहीं जाना है तर देशा वर्चा मातित तो यही पर के मिट्टी में सावध पणे पावलर टाकट टाकट जाइला हुआ सावध पणे सावध पणे मतलब बहुत ही अलर्ट रहकर धीरे धीरे आपको चलना होगा क्योंकि इससे क्या पता चल रहा है कि यहां का जो रास्ता है वो बहुत डिफिकल्ट है डोंगर धारेच्या कड़या वरुन और उस पाहाड के किनारे से जानारी अरुंद पाइवाट एक बहुत ही नेरो जो पैदल रास्ता है एका सपाटी वर यूंठाउंते सपाटी याने प्लेन एरिया फिर वहाँ से आप जाओगे तो एक प्लेन एरिया में आप आके रुख जाओगे तशी सपाटी ही अरुंदत्स और ये भी जो प्लेन एरिया बहुत बढ़ा नहीं है ये भी बहुत नेरो है फ्लैट लैंड है बट नेरो फ्लैट लैंड है तीथुन पुन्हा एक दा कार्वी ची जाड़ी बाजूला करत करत कार्वी जेसे आमें बता ना टाइप ओफ वाइल्ड प्लांट उसको हटाते हटाते शेवटी एका टेकाराची उतर उतरूंड आप एक टेकाराची उतरण मतलब आप एक उतरतावा रास्ता एक स्लोपिंग उतरते वे अखेरची चड़ाई समोरते फिर एक लास्ट एक लास्ट चड़ाई चड़ाई मतलब उपर चड़ने का रास्ता आपके सामने आएगा आखरी इथुन वरंदा घाटा समस्त दर्शन घड़त यहां पर आकर आप वरंदा घाटा को एंजॉय कर सकते हों मतलब एक बेस्ट व्यू अगर आपको वरंदा घाट का लेना है तो सबसे बेस्ट स्पॉर्ट यही है थोड़ा डेंजर रास्ता है बट फिर आप सीधे लास्ट चड़ाई करोगे तो सीधे उपर जाओगे वहां से टॉप से आपको पूरा वरंदा घाट का दर्शन होगा डोंगरा चा सोंडे चा शेवटी और इस पहाड के लास्ट में जोत्या चे आउशेश आणी धासडून गेले लिया बुरुजान चे आउशेश दिसता तो और यहाँ पे जाने के बाद में आपको कुछ रिमेंज दिखेंगे टावर के पहले जमाने में बने वे जो टावर जोते उसको बुरुज जोते आचे आउशेश आणी धासडून गेले लिया बुरुजान चे मतलब पुराने जमाने के जो बने वे टावर्ज है उसके रिमेंग आपको यहाँ पर दिखेंगे ओके लास्ट पैरेग आप देखते है कोकना अतला निसर्ग पाहत कोकन का कि ने खड़े रहें सही बात है मैं जैसे आपको पहले भी बोला था कि हमारे महराष्ट में सबसे ब्यूटिफुल अगर कोई जगा है मैं कहूंगा कि पूरे इंडिया में मेरे हिसाफ से एट्स पर माय थौट कोकन जो है ना सबसे ब्यूटिफुल प्लेस है और ऐसे रेनी सीजन में तो क्या बात है वहाँ पे घुमना फिरना एक्चुली मेरा वो गाव नहीं है बट हमारे है काउंटेक्स के फ्रेंड्स है उनका गाव है एक से दो बार ही जाने का मौका मिला बट बहुत ब्यूटिफुल प्लेस है बहुत अच्छी जगे है यह ना लखी है वो लोग ज सा लगता है कि हम नेचर के सौंग को एंजॉय करें परतीचा प्रवासात रिटर्ण जर्नी है ना रिटर्ण जर्नी डोड़या साठव ले ले ते पाउसा चे चार शन और आखों में फिल्ड जो मेमरीज है और रिफ्रेशिंग रेन यानि हमारे आखों में जो मेमरीज इसक अरुन्द पाई वाटे वरुन और नेरो रास्ते पर अनुभाव लेला तो थरार चलते वक्त जो फूट पाथ है उस पे से चलते वक्त जो थ्रिल है जो डर है थ्रिलिंग एक्सपिरियेंस कारवी चे ज़ाड़ा चे ते काड़कन मोडन और कारवी के जो तूटने पर सडन ब्रेकिंग होने पर जो उसकी आवाज है बार्क आफ कारकिक ट्री प्लांट आणि त्याचा आवाज है कुन कालजाद लख होन और वो आवाज सुनकर थोड़ जाना कि आप पैर तो नहीं फिसल गया है ना अनलगे त्यातुन सावर्ण एंड सडनली अपने आप उसमें से बचाना है सारा सारा काही आठवत रहत है फिर आप हमेशा इसको याद करते रहोगे हस्ता हस्ता रड़वना रहा है यहने हस्ते हस्ते रोलाने वाला आनि अगर आपको इस ट्रैक को अगर इस फुटपात को एंजोय करना है तर वरंदा घाटा चा दिशेने तो वरंदा घाट के तरफ अपलिया गाडी ची चाकव बढ़वाई लावी तो आपको आपको अपने जो गाडी के जो टायर्स है उसको घुमाना होगा मतलब क्या आपको वहाँ पर जाना होगा अगर आपको इस ट्रैक को इंजोय करना है तो स्टूडेंट्स अगर आपको रियली इन प्रैक्टिकल अगर वरंदा घाट को इंजोय करना है तो आपको वहाँ पर विजिट करना होगा क्योंकि कुछ चीज़े हम कितना भी एक्स्पिरियन कर ले है अच्छे से लेकिन वो चीज जब तक हम अपने सामने नहीं देखते तब तक हम उसे अच्छे से experience नहीं कर सकते तो अगर आपको वरंदागाड enjoy करना है तो आपको भाप पर visit करना होगा ओके students I hope यह chapter आपको पूरा समझ में आया है चलिए इसके question answers हम लोग देख लेते स्वाध्याय में textuals आकरूती पूरुनकरा का पहला question है पावसाडा सुरू जाले अच्छा लेखकाला जानव रहरा खुणा अब बारिश शुरू हो चुकी है इससे writer को क्या indication मिलता है जेको हम भी बोलाओ ना कि आप खुद धूंडो खीक है ना धूंड लोगे ना students तो जैसा कि पहला आप लिख सकते हो तेज हावा यहने 160 है सवारा और एक बात और देखे थे हमने मिट्टी की खुश्बू माती पसरनारी सुघंद यह दो आंसर आएंगे आप पर मैं आपको नॉर् पाउसाचया आगमनाचा लेखकाचया मनावर होनार्या परिनामाचा ओगहुत्या ओग तकता त्यार करा यहने इसमें आपको बारिश के आने से प्राइटर के मन में उसका क्या एफेक्ट हो राता जैसा पहला दिया है पाउसाचया आगमना आने बारिश के आने से गत काड श्र्ण जीवन्त होता है, पुरानी बाते जिन्दा होती है, तो पहले क्या होता है ? हमेंसा लिख सकते हैं, कि डोड़े अन्स अमोरियू लगता है और वो सब बाते आखों के सामने आने लगती है, फिर नेक्स परिणाम क्या बाता पाने अतुन अलगत पने वहाँ जाता है, फिर वो पानी में से बह जाते हैं। फिर देखो उसके आखो का आखो के आसू और बारिश का पानी कौन सा समझ में आते हैं सा पड़ेते हमने। याद होगा आपको मग डोड़े अतला कोंटा आणि बाहर चा कोंटा तेज कड़त नहीं। फिर आपको यांसर या पर लिखना है कि लास्ट बॉक्स में कि डोड़े अतला कोंटा कि आखो का पानी कौन सा है और बारिश का पानी कौन सा है ठीक है। सब्सक्राइब से दूसरा कोश्चन आगे देखते हैं हम लोग थर्ड अब यह जो होता है ना कोश्चन खाली शब्द समोहाथ सा अर्थ मतलब एक इन वर्ड का आपको मीनिंग लिखना है जैसा एक एक जांपल में आपको दे देता हूँ जैसा जिगर बाज भटके अब ज इसमें तुमको इसका मीनिंग समझाना है इसका मतलब क्या तो जिगर भटके का मतलब क्या जैसा कि समझो बहुत देर जिनको भीगना पसंद देखो राइटर ने एक पूरा एक छोटा सा पैरव लिखा है कि बराज वेल गेला और जैनना थोड़े भिजावे से वाटते पा दोंगराची सोंड इससे रिलेटेट जो छोटे छोटे जो पैरेग्रफ आपको दिखेंगे वह आपको लिखना है अब रंगीली पाइवार्ट कहा थी मैं आपको इसी पता देता हूं कि एक रास्ता था था को गीला रास्ता हमने पड़ेते जहां पे नव टाकी का अब पहले की तरफ जाते वक्त तो वरंदा घाट के उत्तर हम पड़ेते ना कि नौर्थ में जो पहाड फैला हुआ है वो सुंड की तरह दिखता है ना सोंड की तरह ट्रंक की तरह करके उसको डोंगराची सोंड ऐसा का आगया ठीक है तो यह मैं आपको बता रहा हूं आप वरंदा घाटा चा निसर गाचे विहंगम दुरुष्य यानि वरंदा घाट जो है वहां का जो एक जो खुबसूरती है तुम चाह शब्दा दिया तो तुमको अपने वर्ड में वरंदा घाट की खुबसूरती को डिस्क्राइब करना है इसमें आप लोग वरंदा घाट के निसर का सौंदर है बहुत ब्यूटीफूल होता ऐसा बताना है यह ना वहाँ पर बहुत सारे जरने है चारों तरफ हर्याली है और पहाड पर आसमान दिखाई देते हैं यह ना कंटीन्यू बारिश होती है पानी भेता है ठीक है ना यह सब फिर जगे जगे पर टपरी है कि इसकी भजे वड़े और चाय की यह ना ऐसा सब आपको उसमें इंक्रूड करना है इजी स्टूडेंट्स जरा भी टेंशन ने लिएना लिखते वक्त मैं आपको हिंदी में इसलिए बोल रहा हूं ताकि आप उसको पर्टिकुलर्ली धून कर वह परिग्राफ लिक्स और मैं को घुमना है तो वो उनके लिए कावडा किला है अब कावडा किला को थोड़ा सा डिस्क्राइब कर दो कि कैसा रास्ता था कैसा वहाँ पर पहुशना है बस वो सब चीज़ है उसके बाद नेक्स्ट कोश्चन है खाली दिले लिया विशेश्य आनी विशेशन आंच्याज योग्य जोड़ा अब आपको ना विशेशन विशेशन क्या होता है जो कॉलिटी बताता है ना नाउन या प्रोनाउन की अब उसके साथ विशेश्य जोड़ना है जैसा कि अब देखो पहला विहंगम विहंगम मतलब ब्यूटिफुल यह विशेशता है तो विशेश्य क्य क्या आएगा, देखो, कांदावजी, राइट, हैना, घोंगावनारा, वेरी गुड, वारा, काड़ाशार, पाशान, और अरुन्द, पाइवाट, समझा स्टोन, तो इसको आप कैसे करो लिखो, विशेशन एक तरफ पूरे कोश्चन लिख दो, और विशेशन लिखके ना, व उसके सामने लिखते हो, जैसा गरमा गरम लिखे, तो उसके सामने डायरेक्ट लिखो कांदा भजी, इसके बाद हम लोग का नेक्ट्ट कोश्चन है, शब्द योगी अव्वे, शब्द योगी अव्वे क्या होता है, स््टूडेंट्स, जैसा एक वर्ड के साथ, दूसरा वर्ड जूड कराता है। मैं एकदम देखुँँ आभी तो फिलाल में एकदम नॉर्मल ली समझा रहा हूं, हम लोग्यव के इति शपदयो जुड कि मतलब एक वर्ड के साथ जब दूसरा वर्ड जूड कराता है, इसा मैं करे के क्योशन पढ़ लू Х teeny तो एक वर रस्ता के साथ जब दोसरा वर जूडकर आता इसपो तो कहते हम शब्द योगी अव्वे तो उसमें आपको तीन मिले तो आप क्या करोगे पूरा कोश्चन लिख दोगे फिर नीचे लिखोगे पहला पूणया हुन हुन कॉंडर लाइन फिर सेकेंड लिखोगे महाड कड़े कड़े कॉंडर लाइन फिर उसके आद लिखोगे रस सारखी, सारखी को अंडरलाइन करना है, ठीके, उसके बाद में, जिगरबाज भटक्यान साथी, का उड़या किल्ला सज्जा है, क्या आएगा इसका शब्दयोगी, साथी, राइट, भटक्यान साथी, तो भटक्यान साथी लिखकर साथी को अंडरलाइन करना है, उसके बाद म विराम चिन्य उडखुन टैन्ची ना वे लियां, विराम चिन्य पहचाने हैं, गाटाथ गाट, वरणडा गाट, बाकि सब घटियां, लास में exclamation mark है, तो exclamation mark को मराधि में क्या बोलते हैं? मतलब इसा कोई पुरानी नई बात नहीं हमें, बोले student आपको लोग को ये जो exclamation mark है इसको क्या बोलते है केवल प्रयोगी अव्वे क्या बोलते है केवल प्रयोगी अव्वे उके इसके बाद में second में single invited कौम आए ना तेशन को तो क्या लिखेंगे एकेरी अवतरन चिन्ह क्या लिखेंगे एकेरी अवतरन चिन्ह वो sign बनाना है और फिर लिखना है एकेरी अवतरन चिन्ह ओके अब चलिए student तो यही तक chapter हम लोग का finish हो गया है यह ना I hope यह chapter आपको पूरा समझा है और इंशाल्ला फिर अगले lecture में हम लोग continue करेंगे semester के हिसाप से एक poem और एक chapter है तो ऐसा सोचा था मैंने कि आज poem भी हम लोग कर लेंगे बट enough है आज है हमाय पास वक्त तो अभी इंशाल्ला next lecture में हम लोग poem और chapter finish कर देंगे और वो होने के बाद में आपको में थोड़ा सा semester के हिसाप से थोड़ा work दूंगा तो वो आपको assignment रहेगा अभी नहीं जब एक poem और एक chapter हो जाएगा फिर वो assignment आप solve करना तो assignment solve करोगे आप तो थोड़ा सा आपकी practice भी हो जाएगी यह न assignments करने से क्या होगा न कि भले देखो school का तो आप कब start होती है इसका कोई अंदाजा नहीं है तो हम लोग क्या करेंगी normally semester के हिसाप से मैं आपको assignment दूंगा क्योंकि पहला unit हमारा हो जाएगा दो भागे आपके book में यह ना अगर आप देखोगे न मैं आपको बताता हूँ देखो आपके book में दो भागे अब ये दो भाग को कैसा होता है normally कि अभी तो unit actually unit exam का time है अगर देखा जाए तो जुलै चल रहा है August में unit exam होते हैं तो अभी तो school ही नहीं चल रही है तो unit exam की बात ही छोड़ दो तो देखो अभी आगर आप देखोगे न यह देखो ये है मैंने शायद आपको पहले भी बता चुका हूँ शुरुवात में ये भाग एक है ये भाग एक में seven chapter and poem combine हैं दो poem इसमें प्रभात और एक अभाड़ाची आम ही लेकरे थर्ड प्रभात है already अम पढ़ चुके है मी चितरकार कसजालो हो गया है प्रभात हो गया है आपन सार एक हो गया है घाटाद घाट वरंदा घाट हो गया है अभी सिफ अभाड़ाची आम ही लेकरे ये poem और नातवंडा स्पत्र बस इतना हमें complete करना है तो ये तो दोनों दोनों लेक्चर में हो जाएंगे और इसके साथ में आपको जैसा बता है कि भाग एक जो है ना ये आता है semester में normally तो मैं आपको उस semester के हिसाब से मैं आपको assignment दूँगा और वो assignment को आपको sincerely complete करना है देखो अब आप सामने ने तो मैं हम लोग इतना आपको force नहीं कर सकते बट आप sincere रहो आप sincerely करो तो इंशाला हो जाएगा तो ठीक है students तो इंशाला मैं आपको next time वो assignment दूँगा वो assignment आप लोग complete करना ताकि आपकी practice होती रहे तो till then bye, Allah Hafiz take care of yourself, respect your parents अपने parents के respect करो अपने मम्मी डैडी के respect करो खास करके बड़ों के respect करो और इतना आपके लिए आपकी मम्मी आपके पीछे time दे रही है आपके डैडी time दे रहे है मम्मी कब देखो हम सब सुकुन में है इस lockdown में सब relief में है बट सिव हमारी mom जो है न उनको जरा भी सुकुन नहीं है उनका काम पहले जैसा ही चल रहा है और उल्टा डबल हो गया है क्योंकि हम घर पे तो अपनी मम्मी की थोड़ी help करो काम में जितना आप से हो सके है न और सबसे पहले तो आज आप अपने मम्मी को गले लगा लो ये बोल करके थैंक्यू मम्मी तो मम्मी पुछेंगे क्यों तो बोलना नहीं आप हमारे लिए बहुत मेहनत कर रहो गर पे तो आप एक सब करोगे पहला मैंने काम दिया था पूछना ती के बारे में आपने उकिया है दुसरा टास ये दे रहा हूँ कि अपने मम्मी को आप गले लगाओगे आपके डैडी को आप गले लगाओगे थैंक्यू बोलोगे अगर पूछेंगे क्यों तो बोलना नहीं हमको बोला गया सर ने बोले कि नहीं अपने पैरेंस को गले लग उनको धैंक्यू बोलो क्योंकि आप लोग हमारे लिए बहुत कुछ कर रहे हूँ ठीक है स्टुड़न अच्छा लगेगा उनको और आपको भी अच्छा लगा कर और वो एक्स्पीरियंस वो एक्स्पीरियंस आप एक छोटा सा पैरेग्राफ लिखकर सेंड करोगे हिंदी में लिखो चलेगा लिखो मैं चाहता हूँ कि आप एक्टिविटी करते रहो थोड़ी बहुत ठीक है स्टुड़न तो एक्स्पीरियंस आपको मुझे लिखकर वाट्सप करना है क्लास के नमबर पर ठीक है तो तिल देन बाई टेक केरो अपसेल अल्ला आपिस